हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, NPO का पार्ट 6 चल रहा है। तो अगर आपने इससे पहले के पार्ट्स नहीं देखे और आज की क्लास आपको अच्छे समझ आ जाए तो उन पार्ट्स को भी जरूर देख लेना। हालांकि इस पार्ट को देखने के लिए आपको किसी और पार्ट को देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, बट बाकी पूरा चैप्टर फिनिश करने के लिए बाकी पार्ट्स जरूर देख लेना। तो आज हम पढ़ेंगे calculation of the amount of consumable item. अच्छा सुनो, कंज्यूमेबल आइटम पहले बताओ होते क्या क्या हैं। देखो कंज्यूमेबल आइटम मतलब वो है जिनको आप क्या करते हो, कंज्यूम कर लेते हो, जिन पे जनरली डेप्रिसिएशन नहीं लगता है, जिनको आप यूज करते हो और यूज करने के साथ साथ वो एग्जॉस्ट होते चले जाते हैं, यानी कि मटेरियल आप कंज्यूम करते हो। जैसे एक कोई स्पोर्ट क्लब जो है स्पोर्ट मटेरियल कंज्यूम करता है, या आप स्टेशनरीज को कंज्यूम करते हो, या फिर कोई मेडिसिन जो है कंज्यूम करते हैं, मान लो मेडिसिन दवाइयाँ बांटते हैं फ्री में या कम दाम पे, तो वो दवाइयाँ जो है वो कंज्यूम होती चली जाती हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं क्लास मटेरियल कंज्यूम। तो जो भी मटेरियल आपने कंज्यूम किया है वो चला जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट साइड, ध्यान रखना। और opening stock of material class asset होता है, वो ओपनिंग बैलेंस शीट में चला जाएगा, जबकि closing stock of material closing balance sheet में चला जाएगा, वो क्लोजिंग असेट होता है। ओके, तो अब मैं छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, आपके आइडिया जानने के लिए, आपका नॉलेज कितना है उसे जानने के लिए, और कमेंट करके आप मुझे सब आंसर बताओगे। और ये वीडियो क्लास 20 से 25 मिनट की जो होने वाली है, इसके अंदर क्लास डैम श्योर ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। कई बार बोर्ड एग्जामिनेशन में 3 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। ये कोई भी क्वेश्चन हो अपनी बुक का, कोई भी क्वेश्चन क्लास किसी पास या पेपर का हो, बुक का हो, सैंपल पेपर का हो, प्रैक्टिस पेपर का हो, डैम श्योर आप बना लोगे, गारंटी है। तो ये वीडियो एंड तक देखना क्लास, ठीक है। आपको 3 मार्क्स इसके अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। अच्छा लगेगा तो ही लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। अकाउंट इको बीएसटी डेली शाम को 7 बजे वीडियो अपलोड होती है, मंडे टू सैटरडे। ओके, चलो सुनो अब मेरी बात। साल के शुरू में मान लेते हैं कि ओपनिंग स्टॉक, ठीक है, अब किसी भी चीज का हो, मान लो स्पोर्ट मटेरियल, ठीक है, स्पोर्ट्स मटेरियल का मेरे पास ओपनिंग स्टॉक है साल के शुरू में 25,000 का, ठीक है। मैंने साल के बीच में कुछ और खरीद लिया, परचेजेस, ठीक है, मान लो 50,000 का मैंने और खरीद लिया, और closing stock of material end में, at the end of the मतलब कि year, closing stock of sport material साल के एंड में जो क्लोजिंग स्टॉक है स्पोर्ट मटेरियल का, वो मेरे पास 15,000 का बचा है, ठीक है। तो मुझे बताओ आप लोग, आपने जो स्पोर्ट मटेरियल है वो कंज्यूम कितने का किया, स्पोर्ट मटेरियल आपने कंज्यूम्ड कितने का किया, कंजप्शन ऑफ स्पोर्ट मटेरियल, बोलो।
शुरू में पच्चीस का था, इमेजिन करो मेरे पास शुरू में पच्चीस हजार का माल है, पचास हजार और आया तो पिचहत्तर हजार का मेरे पास आइटम हो गया। पिचहत्तर हजार का जब आइटम मेरे पास है तो पंद्रह कैसे बचा? इसका मतलब मैंने साठ हजार का जो मटेरियल है उसे यूज कर लिया। क्या कर लिया? यूज कर लिया। बच्चे बोलते सर ऐसा भी तो हो सकता है आपने सेल कर दिया हो। बेटा सेल, अ, बिल्कुल हो सकता था, लेकिन क्वेश्चन कहता तब, लेकिन क्वेश्चन ने कुछ नहीं कहा तो हम उसको सेल नहीं मानेंगे, हम मानेंगे वो कंज्यूम हो गया। ठीक है, तो पच्चीस, अ, अ, मतलब twenty five plus fifty, seventy five, seventy five minus fifteen, sixty thousand. तो आपने जो कंज्यूम किया है वो साठ हजार का है। मैं धीरे धीरे इसमें चेंजेस करूंगा तो आप सब लोग ध्यान से अच्छे से समझते चले जाना क्लास, एक एक क्वेश्चन बना दूंगा इसमें। ओके, अच्छा सुनो, और जो परचेज है ना बेटा, ये टोटल परचेज है, लिखा नहीं था तो मैं इसे टोटल ही मानूंगा। और जो ओपनिंग स्टॉक है वो बैलेंस शीट में चला जाएगा एसेट साइड, क्लोजिंग स्टॉक भी बैलेंस शीट में चला जाएगा asset side, opening stock opening balance sheet में चला जाएगा और closing stock closing balance sheet में चला जाएगा। जो मटेरियल कंज्यूम किया है वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट साइड चला जाएगा, कुछ वैसा ही जैसे डेप्रिसिएशन जाता था पी एंड एल अकाउंट बनाते वक्त इलेवेंथ में। यहां तक सबको कॉन्सेप्ट क्लियर है क्लास? लाइक कर दो वीडियो को क्लास अगर आपको कॉन्सेप्ट यहां तक अच्छे से क्लियर है। Opening stock plus purchases minus closing stock, तो आप बोलो तो फॉर्मूला बन गया simple, opening stock plus purchases minus closing stock, तो हमारा आ गया मटेरियल कंज्यूम जो कि आ गया साठ हजार। ठीक है, वो आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड है क्योंकि खर्चा है, कंजप्शन आपने किया है मटेरियल का, और opening stock material opening asset में, क्लोजिंग वाला क्लोजिंग असेट में। ठीक है सर, ये तो क्लियर हो गया। अगर बेटा मैं थोड़ा सा यहाँ चेंज करूंगा और आप मुझे अब आंसर बताओगे। अब क्वेश्चन में कहता है, ध्यान समझना, क्वेश्चन में कहता है सेल ऑफ, आप लोग सोच रहे थे सेल भी लिखवा दे तो आ गया सेल ऑफ स्पोर्ट मटेरियल, ध्यान समझना बिल्कुल, ठीक है। सेल ऑफ स्पोर्ट मटेरियल, जो स्पोर्ट मटेरियल है वो सेल हुआ है, तो सेल जो हुआ है स्पोर्ट मटेरियल वो हुआ है बीस हजार का। तो अब आपको बताना है कि मटेरियल कंज्यूम कितने का है। सेल हो गया क्लास ट्वेंटी थाउजेंड का, तो आपको बताना है कि जो मटेरियल कंज्यूम है वो कितने का होगा। ओके चलो, तो ओपनिंग स्टॉक कितने का था? पच्चीस। इमेजिन करो मेरे पास पच्चीस हजार का माल है, ठीक है, मैंने पचास का और खरीद लिया तो ये हो गया कितना? सेवेंटी फाइव। मैंने बीस का बेच दिया तो बड़ा माइनस होगा ना, खुद सोचो ना, परचेज को प्लस करते हो तो सेल को क्या करोगे? माइनस, कि मैंने बीस हजार का माल जो है वो बेच दिया, ठीक है, बीस हजार का माल मैंने बेच दिया। तो इस हिसाब से मेरे पास होना कितना चाहिए? सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस ट्वेंटी मेरे पास होना चाहिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड, है ना, एट द एंड मेरे पास फिफ्टी फाइव होना चाहिए, बट है, है कितना? पंद्रह हजार। तो इसका मतलब फिफ्टी फाइव का होना चाहिए था और पंद्रह हजार है कुल, तो इसका मतलब मैंने जो कंज्यूम किया है वो कितना किया है क्लास? फोर्टी थाउजेंड कंज्यूम किया। तो यानी कि opening stock plus purchases minus sale minus closing stock, तो आपका मटेरियल कंज्यूम आ जाएगा कितना क्लास? फोर्टी थाउजेंड। तो आपका मटेरियल कंज्यूम आ गया Forty thousand. Okay, opening stock plus purchases minus sales minus closing stock, कुल मिला के परचेज को प्लस करते हो तो सेल को माइनस कर दोगे, आपका मटेरियल कंज्यूम आ जाएगा। और कोई फॉर्मूले की जरूरत नहीं यार, खुद सोचो ना। मैं, मैं बोलूं तुम्हारे पास पच्चीस हजार का माल दिया मैंने, तो तुम्हारे पास कितना है पच्चीस, पचास का और दिया तो कितना हो गया पचहत्तर, बीस का बेच दिया वापस ले लिया तो कितना हो गया फिफ्टी फाइव, और पंद्रह हजार आपके पास बचा हुआ है अभी भी, तो आपने यूज कितना कर लिया, यूज आपने चालीस हजार कर लिया। ओके बेटा ध्यान से सुनो, गलती बिल्कुल मत करना, मैं लास्ट केस बता रहा हूँ, गलती बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। सुनो, इसमें लिखा है बुक वैल्यू तीस हजार, बुक वैल्यू तीस हजार, सोल्ड फॉर बीस हजार। ओके, मतलब कि तीस हजार की वैल्यू है उसकी बुक वैल्यू, जो स्पोर्ट मटेरियल आप बेच रहे हो, लेकिन आपने बेचा उसे बीस में, मतलब घाटे में बेच दिया आपने। तो अब मटेरियल कंज्यूम सेम रहेगा या बढ़ जाएगा या घट जाएगा, ये बताओ। तो यहां पर था कितने का शुरू में पच्चीस हजार, खरीदा आपने पचास, माइनस सेल, ध्यान से सुनना, और माइनस क्लोजिंग स्टॉक तो आप जानते ही हो पंद्रह हजार। ठीक है बेटा, गलती मत करना, ध्यान से सुनना सब लोग। ठीक है, opening stock plus purchases minus sale minus closing stock. Sir हमें सेल्स की कौन सी वैल्यू लेनी है, सेल अमाउंट लेना है या बुक वैल्यू लेना है? तो प्लीज यहाँ पे ध्यान से नोट डाउन कर लो, कभी भी गलती मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा और हमेशा सेल की बुक वैल्यू लेनी है, कितने में सेल किया उस चीज से लेना देना नहीं है। हमेशा और हमेशा सेल की बैलेंस शीट में जो वैल्यू लिखी रहती है, जिसको हम लोग बुक वैल्यू कहते हैं, वो आपने लेना है। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा क्लास, आपका आंसर आ जाएगा thirty thousand. Okay, opening stock plus purchases minus sale minus closing stock तो है, लेकिन सेल जो हमेशा आपने लेना है वो बुक वैल्यू लेना है। आपने सेल हमेशा जो लेना है क्लास, वो क्या करना है, बुक वैल्यू लेना है। तो बुक वैल्यू को आप माइनस करोगे ना कि सेल वैल्यू को, तो आपने ये ध्यान रखना है। तो <clears throat> फाइनली ये सारी चीज़ें क्लास हमारी फिनिश हो गई। तो कुल मिलाकर यहाँ पे आते हैं कॉन्सेप्ट पे। तो मटेरियल जो आपने कंज्यूम किया है वो इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा, ओपनिंग बैलेंस शीट में ओपनिंग मटेरियल जाएगा और क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाएगा क्लोजिंग मटेरियल। तो अब जो मैं लिखवा रहा हूँ आप इसे कॉपी में लिखते चलो। Notes आपको हमारे Telegram channel Sunil Panda twelfth commerce 2021 2022 या फिर सुनील पांडा 2021 2022 आप सर्च कर लेना टेलीग्राम पे, आपको वो मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। चलो, अगर टोटल परचेज दिया हो तो अलग फॉर्मूला लगेगा, टोटल परचेज ना दिया हो तो अलग फॉर्मूला लगेगा। बेटा मेरी बात ध्यान सुनना, कभी भी अगर आप मटेरियल कंज्यूम का क्वेश्चन कर रहे हो, कभी भी आप अगर मटेरियल कंज्यूम का क्वेश्चन कर रहे हो तो दो ही बातें होंगी, दो ही बातें होंगी। टोटल परचेज या तो दिया होगा, टोटल परचेज नहीं दिया होगा, दो ही बातें। मैं बात करूं total purchase, and you all know total purchases is equal to Cash purchase plus credit purchase, ठीक है। टोटल परचेज का मतलब क्या होता है? Cash purchase plus credit purchase. Cash purchase नगद खरीदा, क्रेडिट परचेज उधार खरीदा। तो टोटल परचेज आपको दिया होगा cash purchase plus credit purchase. अगर आपको ये दिया है तो अलग यूज होगा फॉर्मूले का, अगर आपको ये नहीं दिया है तो अलग यूज होगा, ठीक है। तो अब मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूंगा, फिर आगे कंटिन्यू करूंगा आप सबसे। Payment made to creditor, payment made to creditors, क्या ये क्रेडिट परचेज के बराबर होता है? दो वर्ड में लिखवा रहा हूं क्लास आपको, दो वर्ड लिखवा रहा हूं यहाँ पे। पहला है पेमेंट मेड टू क्रेडिटर्स, पहला है पेमेंट मेड टू क्रेडिटर्स और दूसरा है क्रेडिट परचेजेस। क्या ये दोनों बराबर होता है? पेमेंट मेड टू क्रेडिटर्स और क्रेडिट परचेज, क्या ये दोनों एक ही चीज होती है? अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने अपने क्रेडिटर्स को, जिनसे मैं उधार खरीदता हूं उनको बोलते हैं क्रेडिटर, जिनसे माल उधार खरीदा है they are called creditor, they are current liability of a business. तो अब मुझे बताओ क्लास, क्या अगर मैंने पच्चीस हजार क्रेडिटर की पेमेंट कर दी तो जरूरी है कि मैंने पच्चीस हजार ही उधार खरीदा होगा? क्या जरूरी है कि मैं पच्चीस हजार की पेमेंट किसी दुकानदार को दे रहा हूं तो मैंने पच्चीस हजार का ही माल खरीदा होगा? ये क्या ये जरूरी है क्रेडिटर को अगर पे कर रहा हूं तो? अगर हाँ कैश परचेज में बराबर है, मैंने कैश परचेज किया पच्चीस हजार रुपए, तो पच्चीस का माल खरीदा, पच्चीस हजार रुपए दे दिया। बट अगर मैं किसी उधार वाले को पच्चीस हजार रुपए दे रहा हूँ, क्या पता मेरा उधार ज्यादा हो, मैं अभी थोड़ा सा पेमेंट कर रहा हूँ, एक्स्ट्रा पेमेंट कर रहा हूँ, नॉर्मली थोड़ा सा पेमेंट हम लोग कर देते हैं। तो बेटा ये दोनों चीजें बिल्कुल अलग अलग हैं। क्रेडिटर को कितनी पेमेंट की, this is different and total amount of creditors और sorry credit purchase is different. Okay, तो यहाँ पे क्या है क्लास, अगर आपको कैश परचेज और क्रेडिट परचेज दोनों दिया होगा तो वो केस वन है, दोनों में से अगर कोई भी एक नहीं दिया गया है, टोटल परचेज नहीं गिवन है, तो वो केस टू है। तो अगर टोटल परचेज दे रखा है तो सिंपल सा फॉर्मूला यूज करेंगे। क्या फॉर्मूला यूज करेंगे? मटेरियल कंज्यूम का opening stock plus purchase both cash plus credit, क्योंकि आपको टोटल परचेज दिया हुआ है, ठीक है। और पेमेंट मेड टू क्रेडिटर दिया होगा तो वो क्रेडिट परचेज नहीं है, पेमेंट मेड टू क्रेडिटर दिया होगा तो वो क्रेडिट परचेज नहीं है, ठीक है। तो दोनों दिया होगा, माइनस क्या करोगे, क्लोजिंग स्टॉक। अगर सेल वैल्यू दे रखी होगी तो आपको कौन सी वैल्यू माइनस करनी है, बुक वैल्यू। बेटा फॉर्मूला लिख लो, और सच बताऊं फॉर्मूला कुछ नहीं है, सब बिल्कुल दिमाग में सेट करने वाली चीज है, फॉर्मूला कुछ नहीं है। आप मुझे बताओ जरा, यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक ऑफ मेडिसिन दे रखा है, ओपनिंग एक चार बीस, क्लोजिंग इकतीस मार्च इक्कीस, क्रेडिटर दे रखा है opening closing, medicine purchase during the year fifty seven thousand five hundred. और क्लास आपको निकालना क्या है, मटेरियल कंज्यूम। आपको निकालना क्या है, मटेरियल कंज्यूम की इनकम एक्सपेंडिचर में कितना जाएगा। बेटा मेरी बात ध्यान सब लोग समझना ध्यान से। क्लास इसमें मुझे बताओ टोटल परचेज दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ है, सिर्फ इतना बताओ।
सर दिया हुआ है medicine purchase during the year दिया हुआ है, तो आपने क्रेडिटर से कोई लेना देना नहीं है, सिंपल फॉर्मूला लगाओगे, opening stock plus purchases minus closing stock. ये बोर्ड एग्जामिनेशन में लास्ट ईयर ही क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि जबरदस्ती बच्चे जो है वो क्रेडिटर्स की वैल्यू को ले लेते हैं, जबरदस्ती वो क्रेडिटर्स की वैल्यू को ले लेते हैं, बट नहीं, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड जाएगा। तीन नंबर में यार इससे सिंपल क्या होगा बताओ, तुम जबरदस्ती क्रेडिटर्स को ले लोगे, ओपनिंग क्रेडिटर क्लोजिंग क्रेडिटर, भाई नहीं चाहिए तुमको, क्योंकि आपको टोटल परचेज दिया गया है। सर नहीं दिया होता तो आगे समझाऊंगा, वेट ओके। तो अगर आपको ओपन मतलब कि टोटल परचेज दिया हुआ है तो बस simple opening stock plus purchases minus closing stock. Sir sale दिया होता तो कौन सी वैल्यू घटाते, कमेंट करके मुझे बताओ। जो बच्चा कमेंट करेगा वो कभी नहीं भूलेगा आगे जिंदगी में। सेल दिया होता तो कौन सी वैल्यू को माइनस करते, प्लीज कमेंट डाउन, ठीक है। बुक वैल्यू या, या आपका सेल वैल्यू कौन सा माइनस करते, ठीक है। अगर सर टोटल परचेज नहीं दिया हुआ है, total purchase cash purchase credit purchase में तो कोई एक दिया है या फिर आपको कोई भी एक नहीं दिया या दोनों नहीं दिया है, ऐसा कुछ है, टोटल परचेज नहीं पता है बस मेरे को, तो आप एक बड़ा वाला फॉर्म लगाओगे। अगर टोटल परचेज पता है फिर तो opening stock plus purchase minus closing stock, sale हुआ तो माइनस, कौन सी वैल्यू, बुक वैल्यू। लेकिन if total purchase is not given, अपनी बुक उठाना मेरी क्लास के बाद, ठीक है, एक एक क्वेश्चन लगा लेना आंसर, ठीक है। अच्छा लगे ना तो एक एक बच्चों को शेयर कर देना वीडियो ये, कि पूरे Accountancy का सिलेबस ऐसे ही पूरा खत्म कराऊंगा जीरो टू एंड तक, ईगो का भी बीएसटी का भी, ठीक है, टिल एग्जाम तक, ठीक है। चलो, तो अब आपको अगर टोटल परचेज नहीं दिया गया तो आपको एक बड़ा वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और जो आंसर आएगा उसे भेज देना इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। कई जगह क्लास का एक और तरीका भी होता है, पहले एक क्रेडिट परचेज को निकालते हैं क्रेडिटर से अकाउंट बना के, बट वो सब करने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही हमारा क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। बस जैसे क्वेश्चन सामने आए देखना टोटल परचेज गिवन है या नहीं है, है तो opening stock plus purchase minus closing stock, नहीं है तो ये बड़ा वाला फॉर्मूला। तो याद कैसे करेंगे, पहले एक चीज याद कर लो, अमाउंट पेड फॉर मटेरियल आपको दिया होगा, जो भी अमाउंट आपने मटेरियल के लिए पे कर दिया, कोई भी मटेरियल खरीदने के लिए जो भी अमाउंट पे किया, या क्रेडिटर्स को पेमेंट किया, कोई भी पेमेंट हुई, कोई भी आउटफ्लो ऑफ कैश है, कोई भी अगर कहीं लिखा होगा ना कि कैश पेमेंट ऐसा लिखा होगा, कैश पेड, कुछ भी, ये आपका सबसे ऊपर आ गया। तीन चीजें प्लस करनी है, तीन चीजें माइनस करनी है, ध्यान समझना, तीन चीजों को प्लस करना है, तीन चीजों को माइनस करना है। तो क्या क्या प्लस करोगे आप और क्या क्या माइनस करोगे, ध्यान सुनो। तो सबसे पहले आप ओपनिंग स्टॉक को प्लस करोगे। सर पहले भी करते थे, बिल्कुल, अभी भी ओपनिंग स्टॉक प्लस करोगे और क्लोजिंग स्टॉक माइनस करोगे। जो जो हाईलाइट कर दूंगा तो समझ लो वो खत्म हो गया और आपके दिमाग में याद भी हो गया। तो amount paid for material plus करोगे ओपनिंग स्टॉक, माइनस करोगे क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, प्लस करोगे ओपनिंग स्टॉक, याद करो, प्लस करोगे ओपनिंग स्टॉक, माइनस करोगे क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान समझना, आप सबको क्या सब्सक्रिप्शन वाला याद है जो मैंने आपको सब्सक्रिप्शन करवा रखा है?
सब्सक्रिप्शन आप लोगों को करवा रखा है बेटा, तो सब्सक्रिप्शन आप सब लोगों को अच्छे से लर्न होगा। तो हम क्या करते हैं उसे बताओ जरा। सब्सक्रिप्शन में सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, ठीक है, उसमें दो चीजें प्लस करते हैं, दो चीजें माइनस। क्या प्लस करते हो? आउटस्टैंडिंग एट द एंड और एडवांस बिगिनिंग, ये प्लस करते हो और इनका उल्टा माइनस कर देते हो, लाइक आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग माइनस और advance at the end minus. तो यहाँ पे भी बिल्कुल सेम है बेटा, पूरे के पूरे चैप्टर में चाहे कोई भी एक्सपेंस हो चाहे कोई भी इनकम हो, सबका एक ही रूल है, यही, यही दो चीजें प्लस करना है, यही दो चीजें माइनस करना है। तो बस आउटस्टैंडिंग की जगह हम यहाँ पे क्रेडिटर्स वर्ड यूज कर लेंगे, बस इतना अंतर है। अब प्रीपेड की जगह एडवांस, समझ रहे हो बात को, एडवांस या प्रीपेड एडवांस एक ही बात है। तो creditors at the end add कर दोगे, creditors at the beginning minus कर दोगे, ठीक है, याद हो गया। Creditor at the end add, creditor at the beginning minus, advance beginning plus advance end minus, जो आंसर आएगा वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चला जाएगा, ठीक है। तो ये चीजें क्लास आपको पता होनी चाहिए। अब मैं आपसे छोटे छोटे क्वेश्चन पूछूंगा और आप सब मुझे बताओगे। पहले तो इसको, इसको मेरे साथ साथ लर्न करो, वीडियो पॉज करो और कॉपी में फटाफट लिख के दिखाओ, ठीक है। मैं भी लिख रहा हूँ, आप भी लिखो। अमाउंट पेड फॉर मटेरियल आएगा, ठीक है, अमाउंट पेड फॉर मटेरियल, तीन चीजें प्लस तीन चीजें माइनस। मैं एज ए स्टूडेंट लिख रहा हूँ, ठीक है, मैं उम्मीद करूँ आप ऐसे लिख रहे होगे। क्या प्लस करोगे? ओपनिंग स्टॉक। क्या माइनस करोगे? क्लोजिंग स्टॉक। क्या प्लस करोगे? क्रेडिटर्स एट द एंड। क्या माइनस करोगे? क्रेडिटर्स बिगिनिंग। उल्टा advance beginning plus advance creditor at the end minus. तो ये जो भी आएगा बैलेंस वो आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड चला जाएगा, क्योंकि ये खर्चा है, सिंपल। तो ये आपको याद हो गया है ना। चलो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्लास जैसे class 12 के सारे दोस्तों शेयर कर देना, प्लीज कमेंट करा करो यार, अगर आपको सीखने को मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो यार मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए बस, क्योंकि यार इस टाइम पे कोई भी जो है वो पढ़ना नहीं चाह रहा, सब एंड में पढ़ते हैं, तो यार इस टाइम शुरू से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको जीरो से, तो यार कम से कम आप दोस्तों को बोल सकते हो सपोर्ट करने के लिए। बस वीडियो को देखना सीखना है, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो बात अलग है, फिर मैं कहूँगा जरूर शेयर मत करना किसी को, लेकिन आपको लग रहा है कि यार आप सीख रहे हो तो यार प्लीज़ दूसरों तक पहुँचाओ। बहुत सारे गरीब बच्चे होते हैं, उनको फीस नहीं अफोर्ड कर सकते वो लोग क्लास, इसीलिए तो हम पढ़ा रहे हैं यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पूरा जीरो टू एंड, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, ओपनिंग स्टॉक क्या है बताओ जरा, असेट है। क्रेडिटर क्या है क्लास? लायबिलिटी। एडवांस अगर आप पे करते हो किसी को तो असेट है। क्लोजिंग स्टॉक क्या है क्लास? असेट है। क्रेडिटर्स है लायबिलिटी, एडवांस तो असेट। सो सर ये एंड वाला एंड वाली बैलेंस शीट में जाएगा, बिल्कुल, बिगिनिंग वाला बिगिनिंग बैलेंस शीट में, एंड वाला एंड बैलेंस शीट में, वो बिगिनिंग वाला बिगिनिंग बैलेंस शीट में, एंड वाला एंड बैलेंस शीट में, बिगिनिंग वाला बिगिनिंग बैलेंस शीट में। तो जो भी चीजें बिगिनिंग की हैं तो वो ओपनिंग बैलेंस शीट में जाएगा। इसमें दो बैलेंस शीट बनती है, ठीक है। पिछले साल का एंड का जो बैलेंस शीट होता है ना, और इस साल के एंड का जो बैलेंस शीट है वो दो बनती है, लेकिन पिछले साल के एंड की जो बैलेंस शीट होती है उसे हम इस साल की बिगिनिंग की बैलेंस शीट बोलते हैं। पिछले साल के एंड में जो बैलेंस शीट है उसे बोलते हैं इस साल की बिगिनिंग की बैलेंस शीट। तो हमारा बिगिनिंग और एंड दोनों बैलेंस शीट बनता है इसके अंदर, ओके। तो ये हमारा पूरा पूरा फॉर्मेट हो गया। आई होप आप सबको फॉर्मेट लर्न हो गया। दो तीन बार लिखो, देखो मेरा मानना है एक कॉन्सेप्ट सीखो, पर ऐसे सीखो कि भाई उससे क्वेश्चन बिल्कुल आए तो आप कर लो, ऐसा नहीं कि कॉन्सेप्ट दस सीख लिए आता एक भी नहीं, क्वेश्चन एक भी, सब आधा अधूरा, ऐसा नहीं। तो ये टॉपिक आपको परफेक्ट करना है। अब यहाँ पे मैंने क्वेश्चन क्लास जितना बड़ा हो सकता था मैंने उतना बड़ा क्वेश्चन रखा हुआ है, और आप सब इस क्वेश्चन को करोगे और मुझे क्लास आंसर बताओगे फटाफट कितना आ रहा है, फिर आप बताना कि मेरे से आपका आंसर मैच कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। चलो Calculate the amount of sport material to be transferred to income and expenditure account. Amount paid for creditors 40,000। तो मुझे करना क्या है क्लास बताओ जरा। अमाउंट पेड फॉर क्रेडिटर्स आ गया 40,000। तीन चीजें प्लस करनी है, तीन चीजें माइनस, कोई चीज नहीं दी होगी तो उसको छोड़ देना, ठीक है। जो ये अमाउंट आएगा ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा। तो वीडियो पॉज करके आप खुद एक बार कर लो और फिर आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। स्पोर्ट मटेरियल सोल्ड, देखो बेटा सुनो मेरी बात, मैंने आपसे कहा कि तीन चीजें प्लस तीन चीजें माइनस, ठीक है। मैंने सेल का कहीं भी ऊपर लिखवाया नहीं है, बट ध्यान रखना क्लास कि परचेज प्लस होता है और सेल माइनस। तो अभी ये सेल जो है वो बाईस पाँच सौ का है, बट बुक वैल्यू चालीस है, तो मुझे सेल जो माइनस करना है वो चालीस माइनस करना है, क्योंकि बुक वैल्यू को माइनस करना होता है। कैश परचेज, आप ध्यान रखना परचेज को हम प्लस करते हैं, सेल आपने माइनस कर दिया और परचेज प्लस करोगे। लेकिन मैंने सबसे पहले एक चीज चेक की थी, पता नहीं आपने चेक की होगी कि नहीं, इसमें आपको क्या टोटल परचेज गिवन है बताओ, क्या टोटल परचेज गिवन है? इसमें कैश परचेज तो गिवन है, लेकिन amount paid to creditor given है। और मैंने आपसे कह दिया था पहले कि amount paid to creditor is not not credit purchase. Amount जो आपने क्रेडिटर्स को पे किया है ये आपका क्रेडिट परचेज नहीं है, क्रेडिट परचेज अलग होता है और अमाउंट पेड टू क्रेडिटर अलग होता है, ठीक है। तो ये अमाउंट पेड टू क्रेडिटर दिया गया है, ठीक है, तो क्रेडिट परचेज नहीं दिया गया है। कैश परचेज चालीस है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर आपने कैश परचेज किया चालीस और ये चालीस, अस्सी हज़ार ऊपर लिख दें सीधा अमाउंट पेड में, बिल्कुल लिख सकते हो, आप अलग अलग लिख सकते हो, वैसे तो मैंने अलग अलग दिखाया है। क्रेडिटर्स एट द एंड प्लस होगा, क्रेडिटर्स एंड आप अच्छे से फॉर्मेट बना के लिख देना, मैं तो बस आपको क्वेश्चन समझा रहा हूँ, आप अच्छे से फॉर्मेट बना के लिख देना। क्रेडिटर्स एट द एंड जो है वो प्लस होगा, क्रेडिटर्स बिगिनिंग माइनस होगा, क्रेडिटर्स बिगिनिंग जो है, क्रेडिटर्स बिगिनिंग इक्कीस हज़ार वो माइनस होगा, ओपनिंग स्टॉक प्लस होगा, ओपनिंग स्टॉक प्लस होगा एक लाख, और जो क्लोजिंग स्टॉक है बीस हज़ार वो माइनस होगा। तो इसमें एडवांस का कुछ दिया हुआ है ही नहीं, छोड़ दो, कोई बात नहीं, नहीं दिया तो आ गया आंसर। आप चेक करो, चालीस चालीस अस्सी हज़ार प्लस नब्बे नौ आठ सत्तर, एक लाख सत्तर हज़ार प्लस एक लाख आएगा टू लाख सेवेंटी, माइनस करोगे ट्वेंटी वन थाउजेंड, माइनस करोगे ट्वेंटी और माइनस करोगे फोर्टी, तो आएगा वन लाख एट्टी नाइन थाउजेंड। अब एक क्वेश्चन मैं दूं आपको और आप सब करके दिखाओगे, एक क्वेश्चन क्लास मैं देता हूं जरा आप लोगों को और आप सब लोग जरा करके दिखाओ, और इससे हमारा टॉपिक पूरा का पूरा अच्छे से खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलो अब ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया ना। बस दोस्तों सपोर्ट करो, मैं दिन रात मेहनत करूंगा आप लोगों के लिए, बस want your support, please support, like subscribe, ये सब चीज़ें आपको करवानी क्लास, ताकि हमारा चैनल भी चल सके, समझ रहे हो बात को, ताकि हम भी आपके लिए एफर्ट्स करें तो आपके पास चीज़ें पहुंचे। Calculate creditors at the end. अरे सर ये क्या निकालने को बोल दिया आपने, बेटा सुनो बहुत ही सिंपल है, मैं आपको समझा देता हूँ आप कैसे करोगे अपने आप। आपको अगर मैं ये गिवन दे दूं और ऊपर की सारी चीजें गिवन दे दूं, बस ये छोड़ दूं, तो आप निकाल लोगे ना इक्वेशन बना के, चालीस प्लस चालीस प्लस एक्स प्लस एक लाख माइनस इक्कीस माइनस बीस माइनस चालीस is equal to one eighty nine, equation बना के एक्स की वैल्यू निकल आएगी, है ना। तो इसी तरीके से क्लास क्रेडिटर एंड निकालना है। If If creditors at the beginning, creditor at the beginning दे रखा है पंद्रह हज़ार, क्रेडिटर एट द बिगिनिंग जो दे रखा है आपको पंद्रह हज़ार दे रखा है, ठीक है। ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, ओपनिंग स्टॉक पचास हज़ार, क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है थर्टी थाउजेंड। एक बार चेक कर लेते हैं क्लास, कहीं क्वेश्चन मिस्टेक में ना आ जाए। आ, आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है तो आप उसको एक्स मान लेना। क्लोजिंग स्टॉक थर्टी थाउजेंड है। उसके बाद है आपका एडवांस क्रेडिटर, एडवांस बिगनिंग, ठीक है, एडवांस बिगनिंग पाँच हज़ार, एडवांस एंड तीन हज़ार, ठीक है, एडवांस एंड तीन हज़ार। और मटेरियल कंज्यूम, मटेरियल आपको ना लास्ट में जो मटेरियल कंज्यूम दिया होता है ना वो आपको दिया है तीन लाख पच्चीस हज़ार। मटेरियल कंज्यूम जो दिया है वो, वो दिया हुआ आपको तीन लाख पच्चीस हज़ार। तो आपको क्रेडिटर एट द एंड निकालना है, हर किसी को कमेंट करना है, ठीक है। अगर किसी का फिगर माइनस में आ जाता है तो मतलब क्वेश्चन की फ्रेमिंग में कुछ मिस्टेक है, बट नंबर जो है वो आपका सही आना चाहिए। वैसे तो नहीं आएगा जहां तक है, आप देख लेना। आपको मटेरियल कंज्यूम दिया हुआ है तो बस आपको क्रेडिटर द एंड को एक्स मानना है, फॉर्मूला वही पुट करना है। टोटल परचेज तो नहीं दिया हुआ है, जब टोटल परचेज आपको नहीं दिया गया है इसके अंदर तो आपने टोटल परचेज नहीं बड़ा वाला फॉर्मूला लगाना है। ओके, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कितना आ रहा है क्लास, अच्छा लगे तो लाइक करके सारे दोस्तों में शेयर कर देना। NPO का हम लोग धीरे धीरे बिल्कुल मिड पे आ गए, अगली क्लास में इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट पढ़ेंगे और देन फुल फ्लेज क्वेश्चन बना के फिनिश करेंगे चैप्टर को। टेन मार्क्स का चैप्टर होगा, फिर आपका टेस्ट भी होगा और सारी चीजें हम लोग करेंगे। बट फिलहाल अगर टोटल परचेज दिया होगा तो opening stock plus purchase minus closing stock, sale minus करेंगे बुक वैल्यू, ठीक है। अगर टोटल परचेज नहीं दिया गया है तो हम बड़ा वाला फॉर्मूला लगाएंगे, बहुत ही सिंपल है क्लास। अमाउंट पेड तीन चीजें प्लस तीन चीजें minus, opening stock plus closing stock minus, creditor end plus creditor beginning minus, advance beginning plus advance end minus, simple. तो इससे हमारा निकल जाएगा मटेरियल कंज्यूम, मटेरियल कंज्यूम जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड क्योंकि ये खर्चा है, जबकि opening stock closing stock balance sheet में असेट साइड जाएगा क्योंकि ये आपकी असेट है, ठीक है। एडवांस भी असेट और क्रेडिटर जो है वो आपका लायबिलिटी में चला जाएगा। तो इसके साथ हमारा टॉपिक खत्म। नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।